सरकार ने संसत के मौनसून सत्रु से पहले आज बुलाई सर्वदलिय बैचक दोनों सदनों के सुचारू संचालन के लिए सभी दलों से होगी सहयोग करने की अपीम एंडिय फ्लोर लीडर्स की बैचक में मौनसून सत्र के दौरान विपक्ष को घेडने की रणनीती पर होगी चर्चा कल से शुरू होने वाले सत्र में विधाई और अन्य विश्यों पर साथ थक चर्चा में भी भाग लेने का होगा अगरे बैंगलोरू पुलीस ने पांच संदिग्द आतंक्यों को किया गिरफ्तार सीसीबी संदिग्दों से कर रही है पूछताच आतंक्यों की बैंगलोरू में धमाखा करने की थी साज जम्मु कश्मीर में सुरक्षावलों ने आतंकी गुसपैट की कोशिश को किया नाकाम कुपवारा के माचल सेक्टर में दो आतंक्यों को किया धेर इलाके में सर्च अभ्यान जार हिमाचल, महराष्ट, गुजरात, गुवा, तिलंगाना, ओडिशा समेट कई राज्यों में आज भी भारी बारिश का नुमान महराष्ट और जम्मु के कई जिलों में स्कूल बंद दिल्ली में फिर हत्रे के निशान से उपर पहुँची यमुना रूस के काला सागर अनाथ समझोते से पीछे हटने पर भारत ने जताई चिनिता युवन में भारत की प्रतिनधी रुचिरा कमबोज ने बातचीत और कूट निती के जरिए हल निकालने पर दिया दो पोरिया ओपन बाडमिंटन टूनूमेंट में आज भारतिये श्रकलर्स पर होंगी नजरे वीवी सिंधू, किदामभी और फ्रॉय खेलेंगे अपने अपने शुरुवाती दोर के मुकाब्र और बैंगलोरू में पांच संदिक आतन की गिरफतार हो गए हैं उस पर बैंगलोरू पुलिस कमिशनर इस वक्त बात कर रहे हैं यह सुनते हैं पुलिस कर दो मुकाब्ड़ और इस वरे मुकाब्स आतनापे लुए अपने अपने प्रॉच आतनापने यह सुनते हैं अपने प्रॉच मेंगे सब्सक्राइब हैं सब्सक्राइब रखनागरा करिणा है अंधनागरा पूर्घ।ी एप मिजिए पुर दचलिब मारी वियर्पटोठी व्लाट कि यह अइन ट इंवर नहीं किन numb more sleeper's sales, और पूफिक नहीं को वोदी समिल घ्रगामी जरुचेस टो इंपले अगए लगानीm कि मुझे हच memorial के लिए टारी बेल्याग विपरि सो कि औरी अफ्तो हम करने प्राइभा सुरिकता इजाबना यहाति नहीतक अटÀ परहों हूधर प्रेस्ट प्राइभाates defので वित्र अच्थर्स आगूं active but definitely proper watch, observation and whatever you say the sweeping and other things they happen regularly we do conduct rates on the presence and identify for the possible communication devices and other things this activity goes on but at the same time we have also been successful in fighting whatever such efforts are there from these criminal elements what about your background and have they been trained with the weapons have they done any weapon training as of now it is not established but their interrogation is still on then we will be able to what about the background sir that one is they are all involved in certain and criminal offenses and they are working in different petty kind of jobs and how the person is his background sir? he is basically from Atenagar area and he is the main accused in 2017 murder case and Atenagar no murder case and he is involved in small small businesses and other things presently he is likely to be abroad sir could you talk us through some of the funding aspects of this case sir where did the funding come from? it is seen that some funding has been done by the person who is sitting abroad now and he has sent some money through various channels including google pay and other things that we are investigating sir do you feel that probably central agencies also getting involved in this like the NIA would be we are already in touch with the central agencies we will seek their cooperation especially with regard to the person who is presently abroad in inner southicho no sir机 from Kerala He is certainly the same He is also involved in IAS detectible विन उन 10 अडर केसे रहुआ, अरो प्रफिकलन उरत पड़िसी आप अच्छी तेर्यां आज केसे रहे हुआ है। 19 अग्लों मैं आजुए नियुआ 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 नेजिन के लिए जियुआ अच्छी नियुआ है। एंपर्बेटरी पेडिज छीए हमाइ़ के इसे तो इसे लिए सुपनेखे हैं अबल पीर्स अबहुते जीए कि सिर्वीटर घुट भाल एकड़ हैं लिगने था उप्रिव फेल नाय रहे सब्सक्राइब हैं। लेडोप्य चल हमज़केश कि इन अर्मुट लूटरोभिंग येक टार्व इन चालक टैटरिवने महबकिन धलन कर्या है अभूए नौन प्रिञ्सके रिंच तोर स्वित थेडू만 तो बैंगलोरू में आप सुन रहे थे पुलिस आयोग को जो साफतर पर अपनी प्रेस्ट कॉंफेंच में कह रहे थे कि पांच संदिग्द आतंक्यों को गिरफदार किया गया है और अभी जो CCB है वो संदिग्दों से पूछताच कर रही है और साथी साथ उन्होंने ये भी क कि आतंक्यों की योजना थी कि बैंगलोरू में कोई ना कोई बड़ा धमाका करने की वो योजना बना रहे थे इन सभी के जो संबंध हैं वो आईएस आईएस से बताय जा रहे हैं गरिफदार आतंक्यों की जो पहचान है वो सैयद, उमर, जानिद, मुदासर और जाहिद के रूप में हुई है और इसके साथ ही CCB ने विस्पोठक सामगरी को भी जब्त किया है CCB संदिक्दों से पूछताच कर रही है CCB ने बताया कि ये पांचो 2017 के एक हत्या मामले में आरोपी है और परपाना अगरहारा सेंट्रल जेल में रहने के समय आतंक्यों के संपर्क में इन्हें आतंक्यों को जो विदेशी funding है वो भी मिल रही थी और अभी क्योंकि ये शुरवाती दौर है interrogation चालू है और बहुत से ऐसे राजजन से आने वाले समय में परदा उठेगा और ये जो सामगरी आप देख रहे हैं जो जब्त की गई है ये उसकी तस्वीरे पुलीस इसमें साचा की है बढ़ते आगे सरकार ने संसत के मौनसून सत्र से पहले आज सर्व दलई बैठख पुलाई है सरकार की ओसे तमाम दलों को इस बैठख में शामिल होने का जानकारी भी मिलेगी ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि बैठक के दौरान राज्यसभा और लोकसभा के सांसदों के साथ एक आम सहमती बनाई जा सके ताकि संसद सुचारू रूप से चले और एक सहयोग मिले इससे संसद के समय की बचत होती है वाइब अपक्षी दल भी अपन आज एंडिये के फ्लोड लीडर्स की बैठक होनी है बैठक में महत्वपूर्ण मुद्व और संसदिय काम काज पर चर्चा होगी जिसमें विपक्ष को घेरने की रनीती पर भी मन्थन होना है मौनसून सत्र कल से शुरू होगा जो 11 अगस्त चलेगा 23 दिनों तक चलने वाल बिहार ATS ने आज तड़के PFI के मास्टर ट्रेनर याकूब उस्मान उर्फ सुल्तान को गिरफतार किया ATS ने मोतिहारी पुलीस की मदद से चक्या के बाजगाट से PFI के संदिग्द सुल्तान को गिरफतार किया इसका चक्या के गांथी मैदान में ट्रेनिंग देते विडियो वायरल हुआ था उन लेखनी है कि NIA की जाच में PFI के संदिग्द गतिविधियों में भूमिकास पष्ट होने के बाद बिहार ATS सुल्तान को काफी दिनों से तलाश कर रही थी उस्मान PFI के मास्टर ट्रेनर के रूप में काम कर रहा था जिसका खुलासा होने के बाद NIA ने R.C. 32 केस दर्च कर बिहार ATS को इसको पकड़ने की जिम्मेदारी दी थी जिसके बाद बिहार ATS के F.P. संजे कुमार और मोतिहारी F.P. कांतेश कुमार के दिश्वा निर्देश में याकूब उस्मान उर्फ सुल्तान खान को चक्या के बास खाट से गिरफतार किया गया अभी पुलीस को PFI सर्गना रियाज मारूफ की तलाश है जमुकश्मीर में सुरक्षबलों ने आज सुभा आतंकी घुसपैट की कोशिश नाकाम की कुपवारा के मास्चिल सेक्टर में सुरक्षबलों ने दो आतंकीों को ठेर कर दिया सेना, B.S.F. और जमुकश्मीर पुलीस के संयुकत अभ्यान में सुरक्षबलों को बड़ी कामियावी मिली मौके से चार एके राइफल्स, छे हैंड गुनेड और अन्य युद सामगरी जब्त की गई है फिलाल तलाशी अभ्यान जारी है जमुकश्मीर में एक बार फिर आतंकीों ने बाहरी मजदूरों को निशाना बनाया आतंकीों ने अनंतनाग में दो बाहरी मजदूरों पर फाइरिंग की है इसमें दोनों मजदूर घायल हो गए, दोनों को अस्पिताल में भरती करवाया गया है मजदूरों की पहचान नहीं हो पाई पोलीस ने तलाशी अभ्यान के लिए इलाके की घेरा बंदी की है बात अब मौसम को लेकर करते हैं हिमाश्चिर प्रदेश के अधिक्तर भागों में आज सुभा से ही वर्षा हो रही है हिमाश्चिर प्रदेश के मौसम विज्ञान विभाग ने 22 जुलाई तक राजे में मौनसून के सक्रिये रहने की संभावना जताई है वह ये चंबा, कांगडा और मंडी सहित अन्य भागों में भी भारी वर्षा का येलो अलर्ट जारी किया गया मौसम विज्ञान केंदर शिमला के निदेशक सुरिंदर पाल ने बताया कि शिमला, मंडी, कुलू और चंबा सहित कई जिलों में भूस खलन, बादल फटनी और बाड की आशंका बनी हुई है उन्होंने लोगों से एतियाद बरतनी और नदी नालों के नद्दीक नहीं जाने की अपिल की है जब कश्मीर में बारिश का दौर लगातार जारी है, भारी बारिश के कारण अचानक बाड और भूस खलन की आशंका को देखते हुए डोडा के DC विशेश पाल महाजुन ने सभी स्कूलों को बंद करने के आदेश दिये हैं जब कश्मीर के आनच चवालीश पर बड़े पैमाने पर पथर गिरने के कारण रास्ता अवरुद हो गया प्रशासन ने कहा कि जब तक सड़क साफ करने का काम पूरा नहीं हो जादा तब तक लोग इस सड़क पर यात्रा करने से बचे मुंबई के कई हिसों में आज भारी बारिश होई है बारिश के कारण कई जगहों पर जल भराफ की समस्या पैदा हो गई जिससे लोगों को आवाजाही में दिक्तों का सामना करना पड़ा मौसम विभाग के अनुसार अगले कुछ दिनों तक शहर में तेज वर्षा का सेलसिला जाती रहने का नुमान है माई वौसम विभाग ने आज के लिए पालघर, राइगर के लिए रड़ अलर्ट जारी किया वही ठाने, मुंबाई और रतनागिरी के लिए औरेंज अलर्ट जारी किया गया राइशारी दिल्ली में यमिना नदी का जुरस्तर फिर से खत्रों के निशान को पार कर गया यमिना का जुरस्तर आज सुभा दोसो पांच दिशमलव छे शूने मीटर दर्च किया गया मौसम विभाग में दिल्ली में आज बारिश की संभावना ज़ताई है जिसमें कंजावला, मुंडका, पश्च्वमिहर के आजपास के एलाकों में खलकी बारिश हो सकती है वहीं आईटी और बैराज का गेट खोलने के लिए एंडियारफ और सेना के जवान पूरी मुस्यदी के साथ जुटे है सरकार ने शहर में भारी वहनों की प्रवेश पर प्रतिबंध हटाने का आदेश दिया राजथानी के कुछ शेत्रों में जल भराव की स्थिती में सुधार होने के बाद सडकों को यातायात के लिए खोल दिया गया हाला कि अभी राजखाट के पास जल भराव की स्थिती बनी हुई है तो राजठानी दिली में यमुना की बार से प्रभावित हजारों लोग राहत शिवर में रहने के लिए मजबूर है एक हफ़ते से ज्यादा समय बीटने के बाद भी बार प्रभावित लोग अपने घर नहीं जा पाए ऐसे में समय राहत शिवरों के हालात क्या हैं इसका जाइजा लिया ग्राउंड जीरो पर मौजूद हमारे सहयोगी पराक्रम सिंग शेखावत में सूरत हाल हम क्या बया करें यहां हालात खुद अपनी लाचारी अपनी बेबसी और अपनी मजबूरी को रोते हैं हम मौजूद हैं गीता कॉलोनी में और गीता कॉलोनी में यहां पर राहत शिवर केंद्र लगाए गए हैं और यह तकरीबन एक हफ्ते से जादा का समय बीचुका है बावजूद इसके जो यमुना की बार से प्रभावित लोग थे वो इन राहत केंद्रों में रहने को अब भी मजबूर हैं यह तूटा हुआ पलंग गवाही देता है इस बात की कि किन हालातों में यहां पर लोग रहने को मजबूर हैं और यह जो इलाका है यहां पर तकरीबन 46 टेंट लगाए गए हैं और इन 46 टेंट में आपको बता दे कि 500 से ज्यादा परिवार इसी तरीके से अपनी जिन्दगी बिता रहे हैं इन्हें इंतिजार है कि कम से कम सरकार इनकी सुद ले हाला कि सरकार की तरफ से यहां पर टेंट लगाए गए हैं उसकी व्यवस्था तो की गई है लेकिन फिर भी जिस इसतर के इंतिजाम होने चाहिए थे मानवेता के आधार पर उस इसतर के इंतिजाम यहां पर नहीं है मतलब और आज़ पास के सिधी तो आप देखी रहे हैं कि वो किस तरीके से यहाँ पर बरतन धुले जा रहे हैं और कुछ इसी तरीके से इनकी जिन्देगी चल रही है यहाँ पर कुछ लोगे सिधा उनसे बात करने की कोशिश करते हुए यह समझने की कोशिश करेंगे कि किन हालातों में वो यहां पर रहे रहे हैं। आपका नाम क्या दाद है? बिजे राम बिजे रावजी कितने दिन से यहां पर रहे हैं? यहां तो कम सब्शेक। दस बारे दन हो गए, दस दन हो गए मतलब जब से बाल का पानी भराया था घरों में तब से यहाई है क्या वेवस्ता है यहाँ पर सरकार की तरफ से भोजन का कैसे लिग आप लोग कोछ नहीं है, सरकार की कुछ भी आपका नाम क्या है और यहां पर किस सरीके की हाला था मेरा नाम भोला है और सरकार ने दो-तिन दिन तो बहुत अच्छे से देखबाल खाना वाने की सब विवस्ता की थी लेकिन स्याम तक अब कोई खाने की विवस्ता नहीं अब लेवर जो है मजदूर लोग हैं अपने तरफ से प्रशासिंग दरफ नहीं तो कोई पूछने नहीं आया अभी कोई पूछने नहीं आया सरकार की तरफ से देखिए मतलब हालात यह हैं कि कोई पूछने वाला नहीं है और हम उम्मीद करते हैं कि जिन जो जिम्मदार हैं वो कम से कम इन बाढ़ पीडितों की इन जोनी से पराकरम सिंग शेखावट डेडी नियूज यमूना नंदी का पानी आगरास्थित्व विश्व परसे ताच महल की दीवारों तक पहुंच गया महरतिये पुरतत्व सर्वेक्षन का कहना है कि बढ़े हुए जलस्तर से ताच महल को कोई खत्वा नहीं है उन लेखन कर गया कल जलस्तर 499.97 फीट तक पहुंचा जिसके कारण पानी ताच महल की दीवारों के करीब आ गया और समारक के पीछे बने महताब बगीज का जो था वो जलमगन हो गया बात असम की करते हैं जहां बाढ़ की सिती में आज थोड़ा सुधार आया है हलाकि आज भी ब्रह्म पुत्र दुबरी और नेमाटी घाट साई छे नदियां खत्रुए के निशान के ऊपर बह रही है बार पेटा चिरांग दरांग डिब्रुगर और लखीमपुर सहित हैं वो अभी भी चौपेट में करीब नवासी हजार लोग बार से प्रभावित हैं इसके अलावा 2922 हेक्टियर फसलक्षेतर बार से प्रभावित हुआ है इसमें एक लाग से ज्यादा जानवर प्रभावित हुए हैं धेमाजी में कई सडकें शतिग्वस्त हुई हैं और ज प्रभावितों की हर संभव मदद कर रहा है मोधी सरकार हर महीन गरीब लोगों को पांच किलो अनाज मुफ्त में दे रही है राशन की दुकानों से अनाज दिया जाता है लेकिन 36 कर सरकार केंद सरकार की योचनाओं का लाब राज्य की जुनता तक नहीं पहुंचाती देखिये 36 कर से हमारे समवादा था नीरत सिंग की ये खास रिपोर्ट देश के गरीब लोगों के घर का चूला बुझे नहीं उसके लिए मुफ्त अनाज देना शुरू किया था जो आज भी पूरे देश में जारी है लेकिन कुछ सरकारें इस अनाज को अपने नाम पर दे रही हैं और केंद सरकार के योगदान का जिक्र नहीं करती उल्टा आर राशन लेने वाले लोग खुद कहते हैं कि उन्हें करोना के समय दो महीने अत्रिक चाबल दिया गया लेकिन उसके बाद उन्हें चाबल नहीं मिला उनका राशन काड भी इस बात की गबाई देता है राशन से चाबल लेने वाले जातर पिछडी जातियों से हैं या फिर इतने गरीब के मुश्किलों से अपने घर का खर्च उठा पाते हैं जब ये लोग अपने हक की आवाज उठाते हैं तो उन्हें मुफ्त राशन देना तो दूर राशन की दुकान से भगा दिया जाता ह विपक्ष ने भी कई वार आरोब लगाए हैं कि केन सरकार के भेजे हुए चाबल का प्रियोग राज सरकार नहीं कर रही और नहीं उसका लाब गरीबों को सही तरीके से दिया जा रहा है यही कारण है कि आज राज का गरीब परेशान है और केन सरकार की योजनाओं का सही तरीके से लाब उन्हें मिल नहीं रहा अब सबाल यह है कि केन सरकार जब अत्रिक्त अनाज भेज रही है, प्रती व्यक्ती 5 किलो अत्रिक्त अनाज राज सरकार को दे रही है, तो आखिर इन लोगों तक वो अनाज क्यों नहीं पहुंच रहा है। केमरामेंट शेलेंदर के साथ नीरा सिंग, डीडी निूज, राइपोर. प्रदेश का पहला वातानो कूलित विद्याले मिला है. इसके लिए सरकार काया कल्प जैसी कई योजनाई भी चला रही है. सरकार के सकदम से प्रणा लेकर राइपरेली जिले के राही विकास खंट की डीडॉली ग्राम सभा के परधान ने प्रदेश को पहला वातानो कूलित विद्याले देकर विकास की नई अबारत लिखने का कारणामा अंजाम दिया है. प्रदान प्रतिनी धी फती राजकुमार सिंग ने बताया कि उन्हें इसकी प्रणा योगी सरकार से मिली. उन्हें बताया कि वो गरीब बच्चों को बहतर शिक्षा वो माहौल देने का प्रियास करते हैं जिसे बच्चे शिक्षित होकर देश की तरकी में अपना योगदान दे सकें. उन्हें बताया कि बिजली के बिल का कोई जंजट न रहे इसलिए विद्याले में सोलर पैनल की व्यवस्था किये जा रही है. इसकूल के अधियापक बताते हैं कि विद्याले की चर्चा पूरे जनपद में है. प्रधान जी के साकरात्मक सहयोग से स्कूल में शिक्षा का जबर्दस माहौल है. विद्याले में बच्चों की ये संख्या भी लगातार बढ़ रही है. हम लोग की जॉइनिंग यहाँ पे 9 जॉलाई 2016 को हुई थी. और तब इस विद्याले की स्थिती जैसे और विद्याले हैं वैसी थी. मालब हर चीज नहीं उपलक थी. लेकिन अब प्रधान जी की सहायता से विद्याले बहुत अच्छा हो गया है. हमें लगता है राइब रेली में ऐसा कोई विद्याले नहीं है जहाँ पे AC हो. लेकिन प्रधान जी की सहायता से यहाँ पे टायल्स भी लग गया है, इंटरलॉकिंग भी हो गया है. और AC भी लग गया है. अब हमारे बच्चे की संख्या भी बढ़ गई है. इस्कूल में बच्चों की संख्या तो बढ़ी रही है, साथ ही पढ़ाई में बच्चों का भी खुब मन लग रहा है. यहाँ बहुत अच्छी पढ़ाई होती है, अब मैं टीचर बहुत अच्छा पढ़ाती है, जब से AC लग गई है, तब से बहुत अच्छा लगता है. मेरी मैं बहुत अच्छा पढ़ाती है जब सुपर्दान हम गर में से आते थे तो बहुत पसीना निकलता था जब सुपर्दान चाचा ने ऐसी लगवा दी हम लोगो घर जाने के मन नहीं करता है अब हम लोगो पहले तो कुछ जिमनागा भी कर देते थे अब हम रोज आते हैं और अब बात करते हैं G20 की जिसके साइड लाइन इवेंट के तहट वैश्विक खादे नियामक शिखर सम्मेलन पहली बार दिल्ली में आयोजित किया जा रहा है शिखर सम्मेलन का आयोजिन स्वास्थे और परिवार कल्यान मंत्वाले के तत्वधान में भारतिये खादिस उरक्षो और मानक प्राधिकरन की ओर से 20 और 21 जुलाई को मानक शोस्थ ऑडिटोरियम में किया जा रहा है दो दिन के सम्मेलन में दुनिया भर के 40 से ज्यादा रेगुलेटर्स और 2000 से ज्यादा प्रतिनिधी हिस्सा लेंगे सम्मेलन के लोगों का नावरन केंडरी स्वास्थे मन्फी ने किया आई देखते हैं यह रिपोर्ट फास्ट फूट के बढ़ते प्रचलन, खादे पदार्थों में मिलावट यह सब इनसान ही नहीं पशु के स्वास्थे के लिए भी गंभीर चुनौती पेश कर रहे हैं यही वज़ा है कि देश में पहली बार फूट सेफ्टी पर अंतरराश्ट्रिय सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है दो दिन का ये सम्मेलन 20 और 21 जुलाई को नई दिल्ली के मानिक शौ ऑडिटोरियम में आयोजित किया जाएका जी ट्वंटी के साइडलाईन इवेंट के इस ग्लोबल फूट रेगुलेटर सम्मेलन में दुनिया भर के 40 से ज्यादा रेगुलेटर और 2000 से ज्यादा प्रतिनी धी हिस्सा लेंगे सम्मेलन के लोगों का अनावरन केंद्रिय स्वासिमंत्री डॉक्टर मनसुक मांडविया ने किया इस मौके पर स्वासिमंत्री ने कहा कि हमारा किचन ही हमारा अस्पताल है भारत एक ऐसा देश है जिसमें फूट सेफटी के बारे में आज से नहीं सदियों पहले से विचार किया गया था भारत के परंपरा रही है भारत के जिवन शेली रही है जाम आज से नहीं सदियों से फूट सेफटी को प्रात्मिक्ता देते थे आचारे चानक कने अपने नीती शास्त्र में फूड में मिलावट करने वाले लोगों को क्या सजा करनी चाहिए उसके पर उलेक किया है दुनिया बीमार होने के बाद ट्रिटमेंट की बाद तो करती ही है करनी चाहिए लेकिन हमारा शास्त्रों ने हमें दर्शन दिया है कि हम बीमार ही ना पड़े, स्वस्तर है प्रिवेंटिव केर के लिए यहां हमारा कीचन वो भी एक होस्पिटल ही है समेलन के तोरान आ रहे नए नए तकनीक, इनोवेशन, स्वास्पर पढ़ने वाला उनका प्रभाव एंटिबायोटिक के दुश्प्रभाव, जानवरों के चारा, बच्चों के दूद के रूप में मिल रहे विकल्प के दुश्प्रभाव पर विसार से चर्चा होगी साथ ही समेलन के तोरान प्रदरश्णी भी लगीगी दुनिया भर के कई CEO भी इस समेलन में शिर्कत कर रहे है ऐसा पहली बार हो रहा है कि यह शिकर समेलन रोम इटली के बाहर आयोजित किया जा रहा है समेलन में 30 अंतर राष्ट्री संगठनों और 25 अंतर राष्ट्री अनुसंधान संसानों और विश्विद्यालेयों के प्रतिनी धी भी हिस्सा लेंगे ऐसे में ये शिकर समेलन समोहिक प्रयासों के मात्यम से वेश्विक खाद्य सुरक्षा मानकों के सामन जस्य नियामक धाचे में सुधार और दुनिया भर में उपभोगताओं के लिए सुरक्षित और उच्च गुणवत्ता वाले भोजन के प्रावधान को बढ़ावा करिक्रम के दौरान कई नई पहल भी होंगी जिसके तहट फोड ओ कोपो ईया का विमोचन और एक कॉमन डिजिटल डैश्बोर्ट की भी शुरुआत होगी नितेंदर सिंग डीडी नियूज दिल्ली और अब खबर दलाल स्ट्रीट से घरेलू शेयर बाजार में आज एक बर फिर नए रिकॉर्ड बनाने का सिलसिला जारी है बेसी का सेंसेक्स आज 109 उंक की मद्बूती के साथ ओपनिंग का नया रिकॉर्ड बनाते हुए 66905 उंक के सर पर खुला इसके बाद सेंसेक्स ने 67115 उंक का आल टाइम हाई का नया रिकॉर्ड कायम किया सेंसेक्स की तरह निफ्टी भी आज ओपनिंग का नया रिकॉर्ड बनाते हुए नजर आया जहां 19802 के स्थर पर वो खुला इसके बाद निफ्टी ने अभी तक सर्वोस्तर 19881 अंक के स्थर कुछ हुआ है इससे पहले कल भी शेयर बाजार टेजी के साथ ही बंद हुआ था नीतियायोग ने हाल ही में ताजा निर्यात तैयारी सूचकांग जारी किया इस सूचकांग में तामिलनाडू ने सबसे बहतरी इन तैयारी दिखाते हुए शीश थान हासिल किया इस सूचकांग का उद्देश्य राज्यों की निर्यात शमता के लिहाज से उनकी तैयारी का आखलन करना है आई देखते हैं और क्या खास रहा इस रिपोर्ट में हमारी से जूजने के बाद भारत्य निर्यात ने कई चुनोतियों का सफलता पूर्वक सामना करते हुए अपना लचिलापन साबित किया है अब इसी मुद्य पर गहराई से बात करने के लिए नीती आयोग ने निर्यात तैयारी सूचकांग के तीसरे संसकरन को पेश करती हुई रिपोर्ट EPI 2022 जारी कर दी है इस रिपोर्ट का मकसद राजियों के निर्यात ख्यमता और प्रदर्शन के लिहास से उनकी तैयारियों का आकलन करना है नीती आयोग के इस रिपोर्ट में तमिलनाडू ने 80.89 अंग के साथ शिर्ष स्थान हासिल किया है इसके बाद महाराश्र, करनाटक और गुजरात को रिपोर्ट में उच्छ स्थान हासिल हुआ है सभी राजियों और केंद श्रासित प्रदेशों के पास भौगलिक और अन्य कारणों से निर्यात की एक जैसी संभावनाई नहीं है इसलिए रिपोर्ट में राजियों और केंद श्रासित प्रदेशों को चार अलग-अलग श्रेणियों में बाटा गया है माचल प्रदेश, मनिपूर और त्रिपूरा का नंबर आता है। इसके लावा केंद श्रासत प्रदेशों और छोटे राज्यों की इस्ट्रेणी में गोवा को 51.5 आ ठंकों के साथ पहला अस्थान मिला है। इसके बाद जमू कश्मीर और दिल्ली ने अपनी जगह बनाई ये रिपोर्ट मुखी तोर पर चार अस्तंभों पर राज्यों के प्रदर्शन का मुल्यांकन करती है। पॉलिसी, बिजनेस एकोसिस्टम, एक्सपोर्ट एकोसिस्टम और एक्सपोर्ट परफॉमेंस। इसके लावा नीती आयोग ने बताया है कि इस रिपोर्ट में राज का लख राज्यों और अन्य जिलों को निर्यात के इंद के रूप में बढ़ावा देकर वैश्विक निर्यात में बड़ा भागिदार बनना है। बिरो रिपोर्ट डीरी नियूज। गरिलू मांग सेक्षेत्र की अर्थ विवस्था को बरने में मदद मिलेगी। रिपोर्ट में इंधन और खादे कीमते घटने के कारण मेंगाई में गिरावट जारी रहने की उम्मीद जताई गई है जो वैश्विक महामारी से पहले किस तरके करीब पहुंचेगी। रिप गरिखनी है कि भारती अर्थ विवस्था माश 2023 को समाप्त वितवर्ष 2022 में जीडिपी की विद्धीदर 7.02 फीस दी रही है। इससे पहले ADB ने अप्रेल में चारोवित वर्ष में भारत की आर्थिक विद्धीदर घटा कर 6.04 फीस द कर दिया था। दरूरत है। वहीं युक्रेन मसले पर भारत ने अपना रुख दोहराते हुए कहा कि रूस और युक्रेन अपनी शत्रुता तुरंट खत्म कर बातचीत और कूट नीदी के जरीए मामली का हल निकाले। तुरा के रूट इंटॉऔ्ट आपला इन्साइट है कि अटीतना ग्राज से अट्रीजा के अटॉर्ण ऑलीकराओ। India's approach to the Ukraine conflict chair will continue to be people-centric We are providing both humanitarian assistance to Ukraine and economic support to some of our neighbors in the global south under economic distress even as they stare at the escalating cost of food, fuel and fertilizers which has been a consequential fallout of the ongoing conflict The Russian conflict को सुनिश्टित करेगा रूस के फरवरी 2022 में युक्रेन पर आक्रमन्ट से बिगडे वैश्विक खादे संकट से निपटने के लिए पिछले साल जुलाई में सायूत राश्ट्र और तुर्की द्वारा काला सागर समझोता किया गया था युक्रेन और रूस दुनिया के शीर आना आज जो निर्यातक है उनमें से एक है खबर अलसालवडोर से जुहा की राश्टानी सैंसालवडोर में 6.5 तीवरता के भुकम के तेज छटके महसूस किये गए अलसालवडोर की राश्टानी में जैसे ही जमीन हिरी वैसे ही आनन फानन में लोग सडकों पर आ गए भुकम से ततकाल कोई नुकसान की सूचना नहीं मिली युएस जियोलोजिकल सर्वे के अनुसार अलसालवडोर के प्रशान तट पर ये भुकम पाया इसके रावा मध्य अमेरिका क्श्वेत्र के तट पर भी 6.6 तीवृता का भुकम पाया उत्तर कोरिया ने आज तड़के पूर्व की ओर दो बिलेस्टिक मिसाइल दागी उत्तर कोरिया ने एक अदम उठाकर वाशिंग्टन, जापान और दक्षिन कोरिया को संकेट दिया है कि उसे कमजोर ना समझा जाए जापान और दक्षिन कोरिया की सेना उने कहा कि चार दशक में पहली बार अमेरिकी बिलेस्टिक मिसाइल पंडुबी के दक्षिन कोरिया के बंदरगा पर पहुँचने के कुछ ही घंटो बाद उत्तरी कोरिया ने ये हरकत की है सियोल ने कहा कि अमेरिका और दक्षिन कोरिया सुरक्षा वारता के उद्धाटन सत्र के एक दिन बाद उत्तर कोरिया ने बूर्वी सागर में दो कम दूरी की बिलेस्टिक मिसाइल दागी ये वारता सियोल से 320 किलोमीटर दक्षिन पूर्व बुसान में प्रमुख 9 सेनी कड्डे पर हुई दक्षिन कोरिया के जॉइन चीफ अफ स्टाफ ने कहा कि मिसाइले सुनान शेत्र से सुभा 3 बचकर 30 मिनट से पौने 4 बजे स्थानी समय के अनुसार दागी गई मिसाइल्स ने समुदर में गिरने से पहरे रगबग 500 किलोमीटर की दूरी की उडान भरी रूस के कब्से वाले क्रेमिया पुल पर हमले के बाद से ही रूस और युक्रेन के बीच तनाव बढ़ता ही जा रहा है रूस लगातार युक्रेनी शेत्रों को निशाना बना रहा है और युक्रेन का कहना है कि रूस ने उसके ओडेसा बंदरगा पर लगातार दूसरी रात हवाई हमले किये हैं ओडेसा के गवर्नर ने कहा कि युक्रेनी वायू रक्षया प्रनालिया बुद्वार तड़के ओडेसा के दक्षणी बंदरगा पर लगातार दूसरी रात को रूस द्वारा किये गए हमले को विफल करने में लगी हुई है इससे पहले रूस ने मंगलवार को युक्रेनी बंदरगाहों पर हमला किया था रूस ने ओडेसा और माईकोलेव को निश्वाना बनाया था हबर तुर्की से जहांके जंगल की आग पर काबू पाने के लिए सेंक्रो अगनी शामक लगाए गए जंगल की आग अब तुर्किये के कुछ अनिक शेत्रों में भी प्रवेश कर चुकी है जंगल की आग पर काबू पाने के लिए हवाई मार्क से जो अगनी शामक है उनकी मदद के लिए सेने विमानों और आपातकालीन हेलिकॉप्टर्स को प्रभावित शेत्रों में तहनात किया गया तुर्की के उत्तर पश्चमी कनाकले प्रांथ में आग सोला जुराई को शुरू हुई थी जो तेज हवाउं के कारण पूरे शेत्र में फैल गई जंगल की आग से मंगलवार को भी लोगों को भारी तबाही जहनी पड़ी एथन्स के उत्तर पश्चम में एक विशाल शेत्र में जंगल की आग ने कारों, संपत्तियों और सेक्रो घरों को नश्च कर दिया जिससे वहां के निवासियों को अपना घर छोड़ कर भागना पड़ा एथन्स के पास मंद्रा में मिक्रो काटेरिनी के कई घर जल कर खाक हो गए एथन्स ने ये कहा है कि आग 8 किलोमीटर की दायरे में फैले होने की वज़ा से घना धुआ चाया हुआ है आग लगने की घटना के बाद पूलीस ने प्रभावित च्वेत्र से 300 से ज़्यादा लोगों को निकाला है मध्य कोलंबिया में भूसखलन की घटना में बाहा लोगों की मौत हुई है वहीं भूसखलन के कारण राज्थानी बोगोटा को देश के पूर्वी मैदानी इलाकों से जोनने वाले प्रमुक हाईवे पर आवा गमन बादित हो गया अधिकारियों ने बताया कि बोगोटा के दक्षिन पूर्व मिस्थित क्वेटेम शेहर में उचाई वाले श्वेत्र में कीचल और मलबे का धेर आने से कई घर तबाह हो गए उन्होंने कहा कि भारी बारिश के चलते ही हाथसा हुआ जिसकी वज़ा से बार किस्थित ही पैदा हो गई है बात अमेरिका की जहां के फेनिक्स राज्य के अरिजोना शेहर में गर्मी ने पिछले 50 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया एरिजोना में कल शेहर का तापमान लगातार 19 में दिन 43 डिग्री से उपर रहा इससे पहले वर्ष 1974 में लगातार 18 दिनों तक पारे के 43 डिग्री से उपर रहने का रिकॉर्ड था एरिजोना में बढ़ते तापमान से लोगों का घरों से निकलना मुश्किल हो रहा है मौतों के बढ़ते खत्रे की च्वेताब नहीं दी है रुक खरते हैं खेल जगत की खबरों का Korea Open Badminton Tournament का आज दूसरा दिन है Tournament के शुरुवाती माच में आज बारतिये स्टार, श्वाटलर, किदामी श्रीकांथ, एचेस्परणॉय और मिथुर मंजुनाथ अपने-अपने मैच खेलने वाले है किदामी श्रीकांथ अपने अभ्यान की शुरुवात जापान के कैंटो मोमोतो के खिलाफ करेंगे वाई एचेस्परणॉय बेल्जिम की जूलियन केरागी से भिरने वाले है महिला एकल वर्क में पहले दौर में पीवी सिंदु का सामना चाइनी ताइपे की पाई यूपो से होना है महिला एकल में मालविका बंसौर और आकरश्वी कश्यप पहले दौर की बाधा पार करने के राजिसे कोट पर उतरेंगी भारत और बागनादेश की महिला टीमों के बीच तीन माचों की वन डे सीलिस के दूसरा जो मुकाबला है वो आज खेला जाना है बागनादेश ने टौस चीत कर पहले गेन बाधी करने का निर्णे लिया ताज़ा समाचार मिलने तक भारत ने तीन विकेट पर 15 रन बनाए सलामी बल्लेबास स्मिती मंधाना ने 36 रन की पारी खेली यास्तिका भाटिया 15 रन बना कर रन आउट हुई सीरीज के पहले मैच में भारती मैला टीम को बागनादेश के हाथों करारी हार का सामना करना पड़ा और इस मैच में बागनादेश ने भारत को डगवर्थ और लुइस नियम के तहत 40 रनों से हराया आज होने वाले मैच में भारती टीम वापसी करते हुए सीरीज को बराबरी पर लाना चाहेगी इंग्लेंड और आश्रेज जो सीरीज चल रही है आस्ट्रेला के बीच वहाँ चौथा मुकाबलात से मैंचेस्टर में खेला जाना है सीरीज में आस्ट्रेलिया टीम दो एक की बढ़ात बनाये हुए है शुरुवाती दो मैचों में आस्ट्रेलिया को जीत हासिल हुई चबकि तीसरे टेस्ट मैच में इंग्लेंड ने वापसी करते हुए तीम विकेट से मैच अपने नाम किया इस सीरीज के चौथे टेस्ट से पहले आस्ट्रेलिया टीम की प्लेइंग 11 में बदलाव हुआ था चौथे टेस्ट में आस्ट्रेलिया टीम में जोश हिजलवूट की वापसी होगी और स्कॉट बॉलांस की जगा टीम में मौकाब दिया जाएगा आस्ट्रेलियाई टीम आज से शुरू हो रहे चौथे टेस्ट को जीत कर सीरीज पर कबज़ा करना चाहेगी वहीं मेस्वान टीम की नजरेस माच को जीत कर सीरीज बराबरी पर करने से होगी वहीं विश्व तिरंदाजी पहला चांपेंशिप में भारती तिरंदाजों का शांदार प्रदर्शन जारी है महिला तिरंदाज सरिता ने कंपाउन ओपन इविंट से पहला स्थान पराप्त किया साथी सरिता ने 697 अंकों के साथ शीष पर रहते हुए एक नया विश्व रिकॉर्ड भी बनाया में तैयार हैं फीफा माईला विश्व कप में खिदाब की जंग के लिए और अस्ट्रेलिया और न्यूजलेंट में गुरुवार से सयूंस रूप से होने वाले विश्व कप के लिए ये सभी टीमों ने अपनी तैयारियों को अंतिम रूप देने में पूरी ज़्वान लगा दी प्रतियोगिता में 32 टीमें हिस्सा ले रही है जोने 8 ग्रूप में बाटा गया हार ग्रूप से 6 दो टीमें प्री क्वार्टर फाइनल में स्थान बनाएंगी 1991 से शुरू हुई इस प्रतियोगिता में इस बार कई जो टीमें हैं उन्हें खिताब का प्रबल दाविदार माना जा रहा है देखिए की रिपोर्ट महिला विशुकप के इतिहास में अमेरिका की टीम सबसे सफल टीम मानी जाती है टीम ने अब तक चार बार खिताब जीतने में सफलता पाई है वहीं ये टीम पिछली दो बार भी खिताब जीत चुकी है ऐसे में अनुभवी और युवा खिलाडियों के सांथ उतरने जा रही अमेरिका टीम की नजर खिताबी हैटिक पर होगी फिफा विश्वर रंकिंग में अमेरिका टीम नंबर एक स्थान पर लंबे समय से बरकरार है टीम ने पिछले 24 मैचों में से 21 मैच में जीत हासिल की है इस साल का रिकॉर्ड उन्हें खिताब का और भी प्रबल दावेदार बना रहा है इस साल अमेरिका ने साथ मैच खेले हैं और इन सभी मुकाबलों में बगेर कोई गोल खाए जीत हासिल की है टीम ने जापान, कैनेडा और ब्राजील जैसी मजबूत टीमों के खिलाब जीत हासिल की है अनुभवी मेगन रापीनो और एलेक्स मॉर्गन का ये अन्तिम विशुकप होगा ऐसे में टीम उन्हें खिताब के साथ विदाई देना जाहेगी हाला कि टीम की कुछ प्रमुख खिलाडी चोट के कारण टीम का हिस्सा नहीं होंगे उनकी अनुपस्तिती में सोफिया स्मित, रॉडमेन और 18 साल की एलिसा थॉम्सन अपनी चाप छोड़ने की कोशिश करेंगी विशुकप में अमेरिका को ग्रूप ई में रखा गया है जहाँ पर उनके साथ वियतनाम, निदरलेंड्स और पूर्टगाल की टीम मुझूद है अमेरिका को पहला मैच 22 जुलाई को वियतनाम के साथ खेलना है जर्मनी की निजर तीसरे खिताब पर अमेरिका के बाद विशुकप के इतिहास की दूसरी सबसे सफल टीम जर्मनी है टीम ने 2003 और 2007 में लागतार दो बार खिताब जीतने में सफल तप आई थी अंतराश्ट्रे मुकाबलों में जर्मनी को यूरोप की सरवस्टेस्ट टीम माना जाता है टीम ने 1995 से 2013 तक 6 बार यूरोपियन चेंपियनशिप का खिताब जीता था टीम 2022 के यूरोचेंपियनशिप में उप विजेता रही थी फाइनल में जर्मनी को इंगलेंड के हाथों शिकस्त का सामना करना पड़ा था टीम के सफी खिलाडी फिट है और इस बड़ी प्रतियोगता में अपनी छाप छोड़ने के लिए तयार दिखाई दे रही है उलट फेर को तयार में जबान ऑस्टेलिया घरेलू दर्शकों के सामने उस्टेलिया की महिला टीम उलट फेर करने के लिए तयार दिखाई दे रही है टीम के पास कई विश्वस्तरिय खिलाडी है टीम में सुपरस्टार सेम केर, फूलबेक एली कारपेंटर और फारवर्ड कैटलेन फ्रूट की अनुपस्तिती विवक्षी टीम के लिए किसी भी मैच में खतरनाक साबित हो सकती है औस्टेलिया को गुरूप B में कैनेडा, नाइजिरिया और रिपब्लिक और आइडलेंड के साथ रखा गया है टीम ने हाल ही में यूरो चैंपियन इंगलेंड स्पेन, स्वीडन जैसी टीमो को हराया है स्वीडन को पहले खिताब की तलाश स्वीडन की टीम भले ही अब तक विश्यू कप का खिताब जीत नहीं सकी हो लेकिन यूरोपियन फुटबॉल में उन्हें एक मजबूत टीमों में गिना जा सकता है टीम बड़ी प्रतियोगताओं में लागातार अच्छा परदशन करती रही है 2003 में टीम उप विजेता रही थी वही 1991, 2011 और 2019 में वो तीसरे स्थान पर रहे थे यूरो के बाद इंग्लेंड की नजर विश्यू कप पर इंग्लेंड की टीम विश्यू कप में मौझूदा यूरोचेंपियन के रूप में उतरने जा रही है टीम को ग्रूप D में डेनमार्क, चीन और हाती के साथ रखा गया है टीम ने पिछले साल जर्मनी को हरा कर यूरोचेंपियनशिप का खिताब जीता था विश्यू कप में भी वो अपने उसी परदशन को दोहराने की रादे से उतरेंगे टीम के कुछ खिलाडी चोटिल हैं, जिनके कारण उन्हें कुछ परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है बेथ मेड और लेह विलियम सन और फ्रेंड केरण प्रत्यूगता से बाहर हो गई है ऐसे में क्लब मुकाबले में पिछले सत्र में बेहतरीन परदशन करने वाली एलन्सियों, रूसों और केली की जिम्मदारियां बढ़ जाती है कहते हैं कि भारत की लोग हमेशा नए विचारों को स्वीकार करने और उन पर अमल करने के लिए इच्छुक रहते हैं और केरल के मियावा की जंगल इसका उधारन है अपने हाली एपिसोट मन की बात के दौरान प्रदान मंतुरी ने मियावा की रोपन तक्नीक पर प्रकाश ठाला जो की एक जापानी विधी है जो सीमित स्थान में घने शहरी जंगल बनाने के लिए जानी जाती है प्रदान मंतुरी ने केरल के एक शिक्षक रफी रामनात की प्रेना दायक कहानी साजा की जिन्होंने 115 किस्मों के पेड लगा कर एक बंजर भूमी को विध्या वनम नामक एक सम्रिद लगु जंगल में बदलने के लिए मियावा की पद्विती का सफलता पूर्वक उप्यो क्शेतर में बदल सकती है बिलिये केरल के अलापूजा जिले में एक शिक्षक रफी रामनात से जिन्होंने मियावा की जंगल उगाया था रफी रामनात अपने चात्रों और अपने आस पास के लोगों के बीच जंगलों और हर्याली के महत्तों के बारे में चागरुता और इसका नाम विद्यावनम रखा। प्रधान बंत्री ने अपने मन की बात कारिक्रम में उनका जिक्र किया और कहा कि सुन्दर नाम एक शिक्षक से ही मल सकता है। जपान की तकनीक मियावाकी अगर किसी जगह की मिटी उब्जाव नहीं रही हो तो मियावाकी तकनीक उस खेत्र को फिर से हरा भरा करने का बहुत अच्छा तरीका होती है। मियावा की जंगल तेजी से फैलते हैं और दो तीन दसक में जैव विविदता का केंदर मन जाते हैं केरल के रहने वाले रफी राबनाद अलापूचा उना टुकारा विवी एच एसस के शिक्षक होनी के अलावा एक परियावरण विद्भी हैं स्कूल में वनस्पती विग्यान के शिक्षक रफी राबनाद एक ऐसे प्रकृति प्रेमी हैं जिन्हें 2009 में परियावरण किलब के समनवेक के रूपे चुना गया था अब वो दूसरे स्कूलों के लिए आदर्श शिक्षक हैं उनके चातर रफी रामनाद को जंगल उगाने और उसका पोशन करने में मदद करती हैं वर्तलब है कि वनिकरन की मियावा की विधी अधिक तम 30 वर्षों की अवधी के भीतर अपने परिणाम प्राप्त करती है सुधार, कारवन को अलग करना, हरित आवरन को बढ़ाना, वायू प्रदूशन को कम करना और जलस्तर को सम्रक्षट करना शामिल है हमारे पास 150 से अधिक परकार की आशिजी पौदे हैं दंडपाल नाम का ये पौदा तोजारों के एक महतुपून आशिदी है बहुत से लोग यहां डंडपला की पत्या कर्टी करने आते हैं इस स्कूल और अन्य स्कूल की की चातर यहां आते हैं और अपने शोद कारिये के तहट पौदों के बारे में जानकार एकतर करते हैं हम इस से खुश हैं सबसे बड़कर जंगल जाग्रुकता बढ़ाने और बच्चो को हमारी प्रियावरन और वन सेलक्शन के महत्वं के बारे में संदिश जेने में मदद करते हैं जंगल की स्थापने ने मेरे और बच्चों दोनों के वहवार में जबरदस बतलाव लाजा है। रफीर रामनात का सपना है कि भारत में 100 करोड वन हो। वह अपने छातरों और दोस्तों के साथ हरित भारत के अपने मिशन को पूरा करने के लिए दर्ण संकल्पित भी नजर आते हैं। रामनात के लिए थाओ। ख्युक्स के लोगता है। ए morally डामनात के लखारत के वह अपने मिशन के लिए जवगते हैं। झाल